हेलो बच्चों, कैसे हो? मजे में? मैं result king Satyam sir, Satyam concept classes Purnia, जहां ये ऑफलाइन सेंटर रणभूमि चौक सौम्या कॉम्प्लेक्स के अंदर चलता है। तो आज हम लोग एक नए टॉपिक पर हैं जिसका नाम है ऑक्सीकरण संख्या, या जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर। ये टॉपिक आपके फिर से उसी तरह से आज हम लोगों का तीसरा दिन है। यहाँ पे हम लोग एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास को लेते हुए हम लोग एक बहुत वीवीआई टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिसका आपको बोर्ड एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम और अदर जो भी जनरल कंपटीशन है या IIT, NEET, paramedical, BSc nursing और भी जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो सकते हैं उनमें ये बेनिफिशियली रूप से पूछा जाता है। और सबसे बड़ी बात है इस टॉपिक की कि ये बहुत आसान है और इसको बच्चे आसानी से बना लेते हैं। और हम लोग आज के टॉपिक में कुछ वही एक्स्ट्रा वर्जन वाली चीजें भी पढ़ेंगे। जो एक्स्ट्रा वर्जन यानी कि जो एक नॉर्मल कंसेप्ट से आपको बुक या अदर टीचर के द्वारा मिलता है कि इसका ऑक्सीडेशन नंबर हम ये जानते हैं और ऐसे निकालते हैं, उसको हम लोग थोड़ा सा हाई लेवल में लेके जाएंगे, जिसको हमारे साइंस यानी कि सबसे बदनाम सब्जेक्ट उसके अंदर का केमिस्ट्री में कहा जाता है एक्सेप्शन, अपवाद, अपवादों से भरा हुआ सेक्शन है, तो उसमें लेके जाएंगे। और जो भी हम लोग कवर कर रहे हैं टॉपिक, आपको ये मान के चलना है कि 110% वीवीआई है। ये जब आप एग्जाम देंगे या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम को फेस करेंगे तो वहां आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो आ, रातें में हम लोग जो मिलते हैं ये बहुत ही सुकून भरा समय होता है, शांत समय है और ये सीखने का सबसे बढ़िया समय होता है। तो हम लोग बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग स्टार्ट कर देते हैं अपना टॉपिक। आज का टॉपिक है हम लोगों का ऑक्सीडेशन नंबर, और ये वीवीआई Objective Topic का तीसरा दिन है। हम लोग इससे पहले फर्स्ट डे हाइब्रिडाइजेशन यानी संकरण को पढ़ लिए थे। सेकेंड दिन हम लोग हम लोगों ने VSEPR देखा था कल रात में, उसमें कुछ आ, सीन करने की प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक से विजुअल नहीं हो पा रहा था। एक्चुअली हम लोगों का सेटअप थोड़ा सा आ, जहां पर है वहां वाईफाई की कभी कभी गड़बड़ी हो जाती है, तो उस प्रॉब्लम को दूर कर दिया गया है। आप अभी देखिए जाके कल का वीडियो दोबारा लिंक में मैं डाल देता हूँ, दोनों वीडियो देख लीजिए, अभी आपको उसका विजुअल 4K में मिल जाएगा। और इसके पीछे हम लोगों के साथ जो एकदम संघर्ष में लगे हुए हैं प्रेम, वो पूरा एकदम लगा रहता है हमेशा। और फिर से मैं बोलना चाहता हूँ, इनसे जुड़िए और एक एक अपने इंस्टीट्यूट को, एक पूर्णिया को, एक सीमांचल को, एक बिहार को, एक भारत में एक नए स्थान पर पहुंचाने में मदद कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। हम लोगों का जो टॉपिक है आज का वो है ऑक्सीडेशन नंबर, जिसको हिंदी में कहा जाता है ऑक्सीकरण संख्या।
तो बस मैं इसके बारे में एक छोटा सा बात कहूंगा, फिर हम लोग ऑब्जेक्टिव पर आ जाएंगे, क्योंकि ये थ्योरी क्लास नहीं है। ऑफलाइन क्लासेस में हमने इसको बहुत अच्छे से पढ़ा है और मैंने इसको बहुत डीप थ्योरी के साथ पढ़ाया है। तो आगे कभी भी आपको इच्छा हो तो आप ऑफलाइन सेंटर ज्वाइन करके इसको दोबारा पढ़ सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो ऑक्सीकरण संख्या होता क्या है कि वैलेंसी संयोजकता सब कोई जानते हैं कि कोई भी तत्व अपनी स्थायित्वता को बनाने बनाए रखने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन का त्याग या ग्रहण करता है, उसकी वजह से जो उस पर आवेश आता है वो उसकी संयोजकता कहलाती है। वो घन घन के रूप में होता है और एक ऋण के रूप में होता है, यानी प्लस और माइनस के रूप में है। तो संयोजकता दो प्रकार से होती है, एक होती है अस्थायी संयोजकता, एक होती है अस्थिर संयोजकता। स्थिर या अस्थायी संयोजकता हम लोग कहते हैं जिसमें संयोजकता बदल नहीं सकती, और और कुछ तत्व ऐसे होते हैं जिनमें डी ऑर्बिटल की उपस्थिति के कारण उसमें डी ऑर्बिटल रिक्त ऑर्बिटल बच जाता है, जहां पे हम लोग एक्साइटेशन प्रोसेस को करके वहां पे उसकी संयोजकता को बढ़ाते हैं। इसको हम लोग द्वितीयक संयोजकता के भी रूप में देखा गया है और इसको हम लोग अस्थिर संयोजकता की श्रेणी में रखते हैं, जो कि अस्थिर संयोजकता वाले यौगिक जो भी हैं उसका हम लोग उस यौगिक के अंदर उस तत्व की संयोजकता को निकालते हैं, वही उसका ऑक्सीकरण संख्या कहलाता है। मैं सीधी भाषा में कहूंगा कि एक ही तत्व है, वो अलग अलग जगह पर, जैसे मैं सल्फर को ले रहा हूं, एक तत्व है H2S, एक तत्व एक यौगिक है SO2 और एक यौगिक है H2SO4। अगर हम यहाँ पर सल्फर की संयोजकता को देखें तो माइनस टू है, यहाँ माइनस फोर है, सॉरी यहाँ प्लस फोर है और यहाँ पर इसकी संयोजकता प्लस सिक्स होती है। अब यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ प्लस फोर है, यहाँ प्लस सिक्स है और सभी एक ही तत्व है, वो है सल्फर। मतलब वो सेम तत्व अलग अलग यौगिक में अलग अलग संयोजकता को दिखाता है, यही उस तत्व की ऑक्सीकरण संख्या कहलाती है। और आपका एग्जाम में क्वेश्चन भी यहीं से बनता है। और सवाल उठता है सर हमको कैसे पता चलेगा? तो हमारे पास कभी भी दो ए बी सी अगर कोई तीन चीज है तो हमको दो चीज पता होगी और तीसरी निकालनी है, ये हमेशा रूल है, या दो पता होगा एक निकालना है। तो हम लोगों को ये थोड़ा लॉजिक लगाना होगा, या क्वेश्चन में दे देता है कि आखिर हम लोगों को ऑक्सीकरण संख्या किसकी निकालनी है। तो जनरली वो सल्फर है, मैंगनीज है, ऑक्सीजन है, फास्फोरस है, नाइट्रोजन है, हेलोजन ग्रुप है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। इसमें फ्लोरीन नहीं होता क्योंकि फ्लोरीन की जो ऑक्सीकरण संख्या है या उसकी जो संयोजकता है वो आपकी फ्लोरीन की माइनस वन होती है। ये निश्चित है, ये फिक्स है, ये बदलती नहीं है क्योंकि फ्लोरीन में डी ऑर्बिटल की उपस्थिति नहीं होती। ये ट्वेल्थ का एक बहुत वीवीआई क्वेश्चन भी है कि फ्लोरीन की संयोजकता या ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन ही क्यों होती है, क्योंकि फ्लोरीन में डी ऑर्बिटल की उपस्थिति नहीं होती है। ठीक है, मैंगनीज की होती है माइनस टू से प्लस सेवन तक, सल्फर की माइनस टू से प्लस सिक्स तक, ऑक्सीजन की माइनस टू से minus one, sorry minus two, minus one, minus half और one by one point five. Minus two वाले कंडीशन को कहा जाता है ऑक्साइड। ठीक है, तो हम लोग थोड़ा सा रिव्यू लेते अब स्टार्ट करेंगे।
तो जो भी बच्चे जुड़ चुके हैं इसको शेयर कर लें ज्यादा से ज्यादा, जितना आप शेयर करेंगे आपका ऊपर वाला उतना नंबर शायद बढ़ा दे, क्योंकि आप किसी का भला करने वाले हैं। तो ऑक्सीजन में अगर आपकी माइनस टू है तो इसको हम लोग ऑक्साइड बोलते हैं। जैसे सी ओ टू में यहाँ हम लोग माइनस टू लेंगे तो इसको हम लोग बोलेंगे कार्बन डाइऑक्साइड। अगर ऑक्सीजन की संयोजकता माइनस वन है तो इसको कहा जाता है परऑक्साइड, और ये होता है आपको एच टू ओ टू या एन ए टू ओ टू। इस केस में ऑक्सीजन की जो संयोजकता है वो माइनस वन होती है, ऐसे हम लोग बोलते हैं परऑक्साइड, इसलिए इसका नाम है हाइड्रोजन परऑक्साइड। ठीक है, आगे है आपका ऑक्सीजन की संयोजकता माइनस हाफ, ये इसको बोलते हैं हम लोग सुपर ऑक्साइड। ये जो सुपर ऑक्साइड है इसको ये आता है के ओ टू में, ठीक है, पोटेशियम सुपर ऑक्साइड बोलते हैं। ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। इस कंडीशन में जो ऑक्सीजन की संयोजकता होती है वो माइनस हाफ है, और एक होती है वन पॉइंट फाइव, इसको हम लोग बोलते हैं सेस्क्यू ऑक्साइड। ठीक है, इस तरीके से ये चार स्टेज में होता है, मैंने वो बता दिया। एक आगे हम लोग मेन कंसेप्ट में भी पढ़ेंगे आगे चल के, जब एक्सेप्शन पढ़ेंगे कि पर ऑक्साइड को हम लोग यूज कैसे करते हैं और उसको पहचानेंगे कैसे। फास्फोरस का होता है माइनस थ्री माइनस फाइव, तो फास्फोरस के लिए अगर हम सिंपल देखें तो ये हो गया पी सी एल थ्री यहाँ पे, ठीक है, एक यौगिक है, एक है आपका पी सी एल फाइव, इसकी संयोजकता हो गई माइनस थ्री और माइनस फाइव। उसके बाद नाइट्रोजन की है माइनस तीन से प्लस पांच, फिर है क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन माइनस वन से प्लस सेवन तक। आयरन का दो होता है प्लस टू प्लस थ्री यानी फेरस और फेरिक, और कॉपर का प्लस वन प्लस टू, इसका होता है क्यूप्रस और क्यूप्रिक। जहां भी हायर वैलेंसी होगी वहां पे इक का आवाज आएगा, जहां आपके स्मॉल वैलेंसी होगी वहां अस का आवाज आएगा, इसलिए इन दोनों में छोटा टू है, इसलिए इसका नाम होगा फेरस, इसका नाम होगा फेरिक, इसका नाम होगा क्यूप्रस, इसका नाम होगा क्यूप्रिक। और अगर इसी तरह से पीबी के लिए लेते हैं प्लस टू, इसकी दो वैलेंसी है, और प्लस फोर, तो इसका नाम होगा क्या होगा, इसका नाम होगा पेबलस, इसका नाम होता है पेबलिक। ठीक है, हाइड्रोजन का प्लस वन, लेकिन आपने कभी नहीं सुना होगा कि हाइड्रोजन की वैलेंसी माइनस वन होती है। हाइड्रोजन की वैलेंसी सही में माइनस वन होती है, लेकिन एक ही केस में जब हाइड्रोजन किसी मेटल के साथ जुड़ा हो, जब किसी धातु के साथ जुड़ा होगा, उस कंडीशन में हाइड्रोजन की वैलेंसी हम लोग माइनस में लेते हैं, क्योंकि धातु पे हमेशा प्लस चार्ज होता है, इसलिए। ठीक है, अब हम लोग स्थिर संयोजकता वाले तत्व की मदद से अस्थिर संयोजकता वाले तत्व की गणना करते हैं, उसके ऑक्सीकरण संख्या की। तो कौन कौन से तत्व, जैसे सोडियम, लिथियम, पोटेशियम, सिल्वर, इनकी संयोजकता है प्लस वन, निश्चित है, चेंज नहीं हो सकती। जिंक, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम और बेरियम, इसकी plus two, boron and aluminium इसकी है प्लस थ्री। तो इस तरीके से क्या है कि जो इसकी संयोजकता है वो आपकी संयोजकता निश्चित है, वो चेंज नहीं हो सकती, और इसी की मदद से हम लोग उसकी संयोजकता निकालेंगे जो उसकी अस्थिर है, यानी ऑक्सीकरण संख्या। एक बात और ध्यान में रखने वाला है, जो बच्चे बहुत ज्यादा मिस्टेक करते हैं, बहुत बार उनमें गलतियां होती है, और अगर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो ले लें।
जैसे एक बहुत बेहतरीन दो तीन पॉइंट आपको याद रखना है, किसी भी मॉलिक्यूल्स यानी कि अणु की ऑक्सीकरण संख्या हमेशा जीरो होगी या सिंगल एलिमेंट की, यानी कि O2 की ऑक्सीकरण संख्या अगर हम एक सिंगल कहीं पर है तो उस समय इसकी जीरो होगी, ठीक है। उसी तरह से अगर F2 है कहीं पे सिंगल है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। कोई भी अणु है तो अणु के रूप में अगर है तो उसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो होगी। जैसे P4 है, S6 हो गया और S8, ये तीनों का अपना रूप है, इन और इन सभी का जो ऑक्सीकरण संख्या है वो जीरो होती है, ठीक है। चलिए अब स्क्रीनशॉट ले लें सब। अब अगला जो पॉइंट है हम लोगों का वो ध्यान में ये रखना है कि जब भी हम लोग ऑक्सीकरण संख्या का क्वेश्चन बनाएंगे तो एक बात माइंड रखना है आपको, इसको गांठ बांध लेना है, ठीक है, जैसे नानी के आंचल में रुपया होता है उस तरह से। और उसके बाद आपको एक पॉइंट हमेशा याद रखना है, क्या याद रखना है कि किसी भी तत्व की जब हम संयोजकता निकालेंगे तो उनकी संयोजकता उसकी महत्तम संयोजकता से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर होती है तो ये गलत है, महत्तम संयोजकता से अधिक नहीं हो सकते। ये बेहतरीन कंसेप्ट की क्लास चल रही है अभी, और ये इतना बेहतरीन है कि इसका आपको अगर जो बच्चे ध्यान दे रहे हैं वो ठीक है, जो बच्चे नहीं ध्यान दे रहे हैं उस समय इनका जो जो कंसेप्ट है अगर थोड़ा भी मिस रहा तो आप लोग फिर फरवरी में मुझे बहुत मिस करने वाले हैं कि उनकी क्लास छोड़ के गलती हो गई या ये सर बहुत अच्छा पढ़ाए थे, तो इस तरह का थॉट ना आए दिमाग में, तो इसलिए साथ में लाइव हम लोग करते चलेंगे। और मैं बता देता हूँ एक <clears throat> स्पेशल नोटिस तरह का भी है कि हम लोग संडे को मैम का यानी पूजा मैम की क्लास लगने वाली है क्रैश कोर्स की, और हम लोगों का भी अपना क्लास यानी आपकी केमिस्ट्री की भी क्लास मंडे से स्टार्ट हो जाएगी या संडे से ये नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगा। लेकिन उस बैच का जो स्पेशल नाम है वो है एटम बम बैच। तो नाम से ही पता चल रहा होगा कि कुछ बहुत बड़ा फटने वाला है, क्योंकि थ्योरी सबने पढ़ा है लेकिन चैप्टर वाइज कंसेप्ट के साथ क्वेश्चन बैंक को किसी ने नहीं सॉल्व किया है, वो हम लोग लेके आ रहे हैं आपके पंद्रह चैप्टर के साथ। तो उस श्रृंखला में जरूर जुड़िएगा, उसमें सारे सब एक चैप्टर का subjective with question bank chapter wise करने के बाद हम लोग नेक्स्ट उसका ऑब्जेक्टिव करेंगे, फिर आगे बढ़ते जाएंगे। ये आपका एक से दो दिन में ऑब्जेक्टिव वीवीआई का लास्ट क्लास हो जाएगा, तो ज्यादा से ज्यादा इस बात को शेयर कर दें। तो अब हम लोग आते हैं इसका क्वेश्चन आंसर कैसे बनाएंगे, हम लोग बस प्रैक्टिस करेंगे। सोना नहीं कोई भी, अभी सब जगह रहेगा।
ठीक है, नींद आ रहा हो तो एक चाटा मारो बगल वाले को, और नहीं तो खुद को। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन सिंपल से क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है आपका H2SO4 में सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या क्या होगी। तो करना क्या है, अब बनाने का अब हम लोग नियम देखते हैं। बनाने का नियम सिंपल है। इसका नियम ये है कि टोटल ऑक्सीकरण संख्या जो है वो उसके जो कुल आवेश के बराबर है। इसके बराबर है, कुल आवेश के बराबर। क्या बराबर है? उस टोटल तत्व की संयोजकता। ये पूरे तत्व की ऑक्सीकरण संख्या बोलिए या आप उसको संयोजकता बोलिए, वो किसके बराबर है? वो बराबर है आपके कुल आवेश के। इसका क्या मतलब है, देखिए हाइड्रोजन की जो संयोजकता कितनी होती है, प्लस वन। कितना हाइड्रोजन है, दो, तो मल्टीप्लाई टू। निकालना किसका है, सल्फर का, तो ऐसे ही लिख देंगे माइनस टू। ऑक्सीजन की संयोजकता कितना ऑक्सीजन है, फोर, बराबर। अब इस पूरे H2SO4 पर कोई आवेश है नहीं है, तो लिखेंगे जीरो। अब आवेश का क्या मतलब होता है, अगर कहीं SO4 to minus है तो इस SO4 के ऊपर टू माइनस है तो इसका कुल आवेश माइनस टू होगा। अगर इसी तरह से कहीं NH4 plus है तो इस NH4 के ऊपर प्लस चार्ज है, इसलिए इसका कुल आवेश आपका प्लस होगा। ठीक है, तो H2SO4 का जो आपका संयोजकता जो आवेश है वो जीरो है, इसको सॉल्व कर लें, सल्फर का आ जाएगा प्लस सिक्स। ठीक, इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग बनाते जाएंगे। जैसे HNO3, HNO3 में नाइट्रोजन की संयोजकता क्या होगी, यानी ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, सिंपल है, plus one plus N minus two multiply three equal to zero, और ये आ जाएगा आपका एन बराबर प्लस फाइव। ठीक है, चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन पे आते हैं। SO4 टू माइनस में सल्फर का क्या होगा, NO3 माइनस में क्या होगा, NH4 प्लस में नाइट्रोजन का क्या होगा, PO4 थ्री माइनस में फास्फोरस का क्या होगा, S3PO4 में फास्फोरस का क्या होगा, जल्दी सॉल्व करें। और एक आता है H2SO। ठीक है, तो आप लोगों ने सॉल्व किया, आराम से कर लिया होगा। मैं आंसर बता देता हूं। एक तो मैं पहले इसको एक बना के दिखा देता हूं। देखिए S का हो गया, S मेरे को निकालना ही है इसका।
S minus two multiply four, अब इस पे जो चार्ज है वो है माइनस टू, तो इक्वल टू अब हम लोग यहाँ माइनस टू कर देंगे, एस बराबर आ जाएगा प्लस सिक्स। इसी तरह से प्लस वन इसका आ जाएगा आपका कितना, तीन दूनी छह माइनस एक, एन बराबर प्लस फाइव, ठीक है, एक गुने चार तीन माइनस एक, एन बराबर आ जाएगा प्लस थ्री। सॉल्व भी कर लेते हैं, N plus one multiply four equal to, अब इस पे चार्ज है वन तो लिख देंगे प्लस वन, इसको सॉल्व करेंगे, एन बराबर आ जाएगा plus one minus four, sorry minus three, ठीक। यहाँ पे भी सॉल्व कर लो, पी प्लस इसका तो प्लस फाइव आएगा, चार दूनी आठ माइनस एक, सॉल्व कर लेता हूँ, minus two P minus two multiply four equal to minus three, solve कर लीजिए, पी बराबर आ जाएगा प्लस फाइव। इसी तरह S two S three P O four का भी करेंगे तो प्लस फाइव आ जाएगा। अगर कोई भी डाउट हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं प्रॉब्लम को, या व्हाट्सएप नंबर जो आपको पता है उस नंबर पे आप एक व्हाट्सएप करके भी डाउट को पूछ सकते हैं, ठीक। अब आते हैं लास्ट मेरा क्वेश्चन है एस टू एस ओ फाइव। बस मैं यहां से हेल्प ले रहा हूं और उसको सॉल्व कर रहा हूं और मैं कुछ नहीं कर रहा, ठीक। अब है एस टू एस ओ फाइव, अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं देखिए, एस टू एस ओ फाइव हो गया प्लस वन, मुझे भी नींद आने लगी लग रहा है, plus one multiply two plus S minus two multiply five equal to zero. जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो एस का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये टेन उधर चला जाएगा, माइनस टू कितना आ गया, एस बराबर प्लस एट। बहुत बच्चा ऑप्शन में टिक देखेगा और सही मार देगा, लेकिन ये गलत है। क्यों गलत हो गया? क्योंकि सल्फर का जो रेंज है वो सिक्स है मैक्सिमम, प्लस सिक्स, और मेरा आ कितना रहा है, मेरा आ कितना रहा है प्लस एट, ठीक है, यानी कि ये मेरा क्या हो गया, मिस्टेक हो गया। अब ये आखिर एस बराबर आ रहा है प्लस एट और मेरा है कितना, प्लस सिक्स मैक्सिमम। तो इसको हम लोग बनाते कैसे हैं, तो ये हो जाता है आपका वही एक्सेप्शन, यानी अपवाद जिसको बोलते हैं। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, अब इसको हम लोग देखिए। ये इस तरह से तीन बेहतरीन क्वेश्चन है जिसमें गड़बड़ी होती है स्टूडेंट्स और बोर्ड एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ सॉल्व किया और यहाँ वैल्यू कितना आ गया, प्लस एट। तो इस तरह से जैसे हम लोगों को पता है कि उसके मैक्सिमम वैल्यू से वो ज्यादा नहीं जा सकता, जैसे सल्फर का माइनस टू से प्लस सिक्स है, एम एन का माइनस टू नहीं बच्चों यहाँ पे कुछ गलत है, ठीक है, मिसप्रिंट हो गया है या कुछ डिलीट हो गया। यहाँ पे प्लस टू से प्लस सेवन होगा, मैंगनीज का प्लस टू से प्लस सेवन होगा, सब कोई करेक्शन कर लीजिएगा। मैंगनीज का प्लस टू से प्लस सेवन।
ठीक है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं, जस्ट अ मिस्टेक है। प्लस टू से प्लस सेवन, क्योंकि मैंगनीज आपके मेटल कैटेगरी में आता है इसलिए निगेटिव नहीं होगा, प्लस टू से प्लस सेवन। या हो सकता है समझाते टाइम कुछ एक डॉट इसमें डिलीट हो गया होगा, प्लस टू से प्लस सेवन। ठीक है, थैंक यू। अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं उसकी, उसमें तो इसको हम लोगों को सही करना है कि हम लोग इसको, इसका करेक्ट क्या है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब जो इसका स्ट्रक्चर बनता है वो ये है, ये हम लोग इसका स्ट्रक्चर से ही सॉल्व कर पाएंगे। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, आपको रटना है तो रट सकते हैं, लेकिन अगर आपको कंसेप्ट के साथ सीखना है कि एग्जाम में अगर टू मार्क्स का आ जाए तो सॉल्व कर पाए, तो यहाँ देखिए, यहाँ पे एक आपको स्पेशल लिंक मिल रहा होगा, ये है परऑक्साइड लिंक, इसको हम लोग बोलते हैं परऑक्साइड लिंक या बॉन्ड। अब इसमें क्या है, यहाँ पर इस कैटेगरी में ये ऑक्सीजन का अगर इस तरह से रूप होता है, फॉर्म है, तो इस कंडीशन में ऑक्सीजन की वैलेंसी हो जाती है माइनस वन और ये होता है ओ टू टू माइनस, और इसमें अगर हम एक ऑक्सीजन का निकालेंगे तो आ जाएगा माइनस वन। तो अगर कोई भी एक सिंगल बॉन्ड दोनों ऑक्सीजन में शेयर हो रहा है दोनों के बीच में, तो वैसे लिंक को हम लोग बोलते हैं परऑक्साइड लिंक, और यहाँ पर जो ऑक्सीजन की वैलेंसी है वो है माइनस वन। बस इतना ही ध्यान रखना है। अब हम इसको कैटेगरी में अलग अलग करते हैं, एच टू एस। अब ध्यान दीजिएगा मेरे पास टोटल पांच ऑक्सीजन है, पांच ऑक्सीजन में से तीन ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन और ये ऑक्सीजन के पास डबल बॉन्ड है, इसका कोई भी बॉन्ड किसी और ऑक्सीजन के साथ शेयर नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड ये इस ऑक्सीजन के साथ भी है, इस ऑक्सीजन के साथ भी है, इसलिए ये परऑक्साइड बॉन्ड हो गया। यहाँ पर सभी बॉन्ड इसके पास है, तो तीन ऑक्सीजन को हम अलग कर लेते हैं क्योंकि ये तीन अलग कैटेगरी के हैं और ये दो अलग कर लेते हैं। अब यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए, plus one multiply two plus S. अब ये तीन ऑक्सीजन पे माइनस टू चार्ज होगा क्योंकि डबल बॉन्ड है, तो माइनस टू मल्टीप्लाई थ्री, और ये दो ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज होगा क्योंकि ये परऑक्साइड है, यानी कि ये जो दो ऑक्सीजन है इस पे आ जाएगा आपका प्लस माइनस वन चार्ज, और ये जो तीन ऑक्सीजन है इस पे आ जाएगा माइनस टू चार्ज। ठीक, तो minus one multiply two equal to zero. अब इसको सॉल्व करेंगे तो एस बराबर आपका आ जाएगा प्लस सिक्स, जो कि आपके रेंज के अंदर है और ये सही है। फिर से एक बार समझ लीजिए इसमें क्या हुआ। देखिए इसमें क्या हुआ, इसमें इसमें आपका कुछ भी हमने नहीं किया, बस स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है। जब आप इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो इस कंडीशन में यहाँ पे जो एक परऑक्साइड लिंक बन रहा है, यानी कि एक सिंगल बॉन्ड दोनों ऑक्सीजन के साथ कवर कर रहा है। ये थोड़ा सा डीप थ्योरी है, एक अच्छा कंसेप्ट है आपके लिए, क्योंकि एक्सेप्शन से क्वेश्चन आने के बाद ही बच्चे गलती करते हैं। अब यहाँ परऑक्साइड लिंक हो गया, ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज है। अब हमने क्या किया, पांच ऑक्सीजन में से तीन ऑक्सीजन पे माइनस टू चार्ज है, हमने उसको अलग, और, और किस लिए है वो भी बता दे रहा हूँ। ऑक्सीजन पे आपका या तो डबल बॉन्ड होगा, या इस तरीके से डबल बॉन्ड होगा। तो इस कंडीशन में आपके चार्ज होते हैं इस पर माइनस टू, ऑक्साइड वाला कंडीशन। लेकिन यहाँ पे दो ऑक्सीजन एक बॉन्ड के साथ ही शेयर हो रहा है, इसका भी डबल बॉन्ड है, एक इधर एक इधर, इसका भी है एक इधर एक इधर, लेकिन एक बॉन्ड दोनों में ही शेयर होकर डबल बॉन्ड बना रहा है, इसलिए ये हो गया पेरोक्साइड लिंक। माइनस वन जैसे ही पुट करेंगे मेरा वैल्यू आ जाएगा दो ऑक्सीजन के लिए माइनस वन, सॉल्व कीजिए प्लस सिक्स आ जाएगा। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, वो अगला क्वेश्चन भी इसी तरह का है। ठीक, अगला क्वेश्चन है मेरा H two S two O eight Marshall acid, ऊपर वाला कारोज एसिड है। ठीक है, अब इसको भी सॉल्व करेंगे तो जब हम लोग इसको नॉर्मली सॉल्व करते हैं तो plus one multiply two plus two multiply S minus two multiply eight equal to zero, और सल्फर की वैल्यू आ जाएगी आपकी प्लस सेवन। ठीक है, प्लस सेवन कैसे आ जाएगी, यहाँ टू एस है, दो से डिवाइड हो जाएगा, नहीं होता मैं सॉल्व करके भी दिखा दे रहा हूं। यहाँ आपका आ जाएगा two S equal to sixteen minus two यानी फोर्टीन, और एस बराबर आ जाएगा फोर्टीन बाय टू यानी प्लस सेवन, जो कि सल्फर का रेंज से बाहर है, इसलिए ये भी गलत है क्योंकि सल्फर का रेंज होता है प्लस सिक्स। ठीक है, तो अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं कि आखिर ये आया कैसे, इसको हम लोग रेंज में कैसे लाएंगे। सेम टेक्निक है, plus one plus one plus, sorry structure equal draw कर लेते हैं पहले, एस डबल बॉन्ड, दोनों ऑक्सीजन को, दोनों सल्फर को पेरोक्साइड बॉन्ड से जोड़ना होगा। अब यहाँ आपको बीच में दिख रहा होगा ये है आपका पेरोक्साइड बॉन्ड। अब ये पेरोक्साइड बॉन्ड है तो इस पे ऑक्सीजन की वैलेंसी हो जाएगी माइनस वन, यानी इस पे माइनस वन, इस पे माइनस वन, लेकिन बाकी सब पे माइनस टू। क्यों माइनस टू? क्योंकि बाकी के साथ डबल बॉन्ड है और सिर्फ ये दो ऑक्सीजन के साथ क्या हो रहा है, आपका पेरोक्साइड बॉन्ड बन रहा है। ठीक, तो बस अब कुछ नहीं है, मेरा खेल खत्म हुआ, अब आपका खेल शुरू। तो इसमें करना क्या है, <coughs> सॉल्व करते हैं इसको। तो plus one multiply two plus two S, अब इस ओ नहीं आवाज की ना, हमको लगा कहीं हम मिस्टेक तो नहीं कर रहे। अच्छा ठीक है, अब फिर से क्या, चलिए फिर से हम लोग इसमें क्या करते हैं, एच टू एस टू, अब दो ऑक्सीजन को अलग कर लेते हैं, ये हो गया O2 और ये छह ऑक्सीजन को है, आठ ऑक्सीजन ही, बस उसको हमने क्या किया, सेपरेट कर लिया है, इसलिए क्योंकि इसमें से दो ऑक्सीजन चला गया माइनस वन की कैटेगरी में और इसमें छह ऑक्सीजन के पास है माइनस टू वैलेंसी। बस अब सॉल्व कर देना है, plus one multiply two plus two S minus one multiply two minus two multiply six equal to zero. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो एस बराबर आ जाएगा प्लस सिक्स, ठीक है। ये माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, उधर जाएगा ट्वेल्व, इधर आपका माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। इसको आप सॉल्व करेंगे, अगर करना है तो मैं कर दे रहा हूँ। टू एस बराबर क्या हो जाएगा, इधर आपका हो गया टू माइनस टू, ये हो गया आपका प्लस टू और उधर हो गया आपका प्लस ट्वेल्व। सॉल्व कर लीजिए, वैसे ही प्लस टू माइनस टू खत्म हो जाएगा, टू एस बराबर एस बराबर प्लस सिक्स, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए। अब जो लास्ट प्रॉब्लम है इसका, वो इतना वीवीआई क्वेश्चन है कि ये नीट एग्जाम में बहुत बार पूछ चुका है, जेई के एग्जाम में भी बहुत बार पूछा है और हमारे बोर्ड एग्जाम में भी बहुत बार पूछ चुका है और सीबीएसई बिहार बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है बोर्ड एग्जाम का। क्या क्वेश्चन है, चलिए हम लोग उस क्वेश्चन को एक उससे एक, एक तो स्ट्रक्चर पे उसका बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है हमेशा, ठीक है। कंपाउंड का नाम है CrO5। इसके स्ट्रक्चर को लेके पूछा गया है कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। इसका स्ट्रक्चर होता है बटरफ्लाई स्ट्रक्चर, यानी कि तितली के जैसा इसका स्ट्रक्चर है और इसी स्ट्रक्चर में इसका राज छुपा है। उसी तरह से सॉल्व करेंगे तो C R minus two multiply five equal to zero, C R बराबर प्लस टेन, ठीक है। लेकिन वो रेंज से बाहर है इसलिए गलत हो जाएगा। इसको सही बनाने के लिए इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। ये इसका स्ट्रक्चर है, ये आपको देखिए तितली जैसा लग रहा है, इसलिए इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है बटरफ्लाई स्ट्रक्चर। अब बोलिएगा सर इसमें पेरोक्साइड बॉन्ड कहाँ है, तो आप इसको गौर से देखिए, मैं दिखाता हूँ। आप इसको ऐसे खोल दीजिए और आप सिंपल तरीके से खोलेंगे तो आपको दिख जाएगा। ये देखिए, इसको ऐसे खोलिए तो आपको दिखेगा ओ ओ माइनस, ऐसे इधर भी खोलिए ओ ओ माइनस, ठीक है। इसको ऐसे करके खोल दीजिए, इसको इधर ओपन कर दीजिए, इसको इधर ओपन कर दीजिए, ओपन करके सीधा कर लीजिए। देखिए आपको दिख गया यहाँ पेरोक्साइड बॉन्ड, एक यहाँ है एक यहाँ, यानी कि चार ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज है और दो ऑक्सीजन, और सॉरी चार ऑक्सीजन पे माइनस वन और एक ऑक्सीजन पे माइनस टू चार्ज है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं C R O four O, इस चार पे माइनस वन और इस एक पे माइनस टू। ये बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है और बहुत ही मजेदार और ये बहुत बार पूछा गया है। अब बस इसको सॉल्व कर देना है, C R minus one multiply four, क्योंकि चार ऑक्सीजन पे एक यहाँ दो और दो यहाँ पे, ये दोनों पर ऑक्साइड लिंक है, दोनों पे वैलेंसी है आपकी माइनस वन। सॉल्व कीजिए, माइनस टू बराबर जीरो, सी आर बराबर आ जाएगा प्लस सिक्स।
ठीक है, तो ये रेंज में आ गया और ये आपका बहुत ही एक वीवीआई क्वेश्चन भी है। तो इस तरह से हमने देखा कि ऑक्सीडेशन नंबर में क्या है। एक इसी से ऑक्सीडेशन से जुड़ता हुआ एक लास्ट टॉपिक है, ये आप टाइप कर सकते हैं। मैंने हमने फर्स्ट टाइप पढ़ा कि सिंपल स्ट्रक्चर, सेकंड टाइप हो गया एक्सेप्शन, एक थर्ड टाइप आप मैं बता रहा हूँ, दो मिनट बस जगह रहना, ठीक है, सोना नहीं, कोई भी नहीं सोएगा। देख रहे हो मुझे खाने के बाद लग रहा है सब बाहर आ जाएगा। बस तुम लोगों के लिए जगा हुआ हूं और तुम लोग मेरे लिए जगे रहो। अगर आज जग गए तो जिंदगी भर चैन से सोओगे, आज सो गए तो जिंदगी भर जगना पड़ेगा मेरे जैसा, ठीक है। चलो एक आता है आपका special coordination compound, coordination compound, इसके में भी ऑक्सीकरण संख्या पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है, कैसे निकालते हैं। वैसे तो ये इनऑर्गेनिक का लास्ट चैप्टर है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं कि इसको सॉल्व कैसे करते हैं। इसको हिंदी में कहते हैं उप सहसंयोजी यौगिक। ये ये टॉपिक करने के बाद आपका ऑक्सीकरण संख्या से रिलेटेड इनऑर्गेनिक या ऑर्गेनिक या इसमें किसी भी टाइप का कोई भी क्वेश्चन बच नहीं जाएगा, ठीक। तो इसमें एक चीज थोड़ा सा हमको आइडिया एक मैं लिख देता हूं कंसेप्ट, इसको आप लोग याद कर लेंगे। मैं ज्यादा डिटेल में इसमें भी लिगेंड वगैरह नहीं बताऊंगा, जब चैप्टर आएगा तब बात करेंगे। H two O, N S three, C O और भी हैं, इस पे जीरो चार्ज होता है, ठीक है। इसमें ई एन भी है एक, इस पे भी जीरो चार्ज है, इथिलीन डाइएमीन बोलते हैं, ठीक है। और आपका जैसे सी एन पे minus one, fluorine, chlorine, bromine, iodine पे minus one, C two O four two minus, इसका नाम है ऑक्सलेट आयन, इस पे भी माइनस टू, ऑक्सलेट बोलते हैं इसको। इसी तरह से आपका एसओ फोर सल्फेट आयन, इस पे भी आपका माइनस टू चार्ज है। तो ये सब जो कंपाउंड पे चार्ज है, जैसे एन एच फोर प्लस यानी कि इस पे प्लस वन अमोनियम आयन, तो इन सबों का यूज करके हम लोग कुछ ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए सीखेंगे। बाकी हम लोग ऑफलाइन क्लास में इसको बहुत अच्छे से पढ़े हैं। मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें बता रहा हूँ आपको जो कि डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। तो इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे एक क्वेश्चन है K three F E C N का होल सिक्स, ये इस तरीके से रहता है। नियम आपका वही रहेगा, नियम सारा वही है, नियम में किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं है। आपको ये बस सुरंग जैसा आगे बढ़ना है, ट्रेन जैसा आगे चलना है और कहीं पे नहीं रुकना। पोटेशियम का आवेश आप वहां से देख सकते हैं प्लस वन, कितना पोटेशियम है तीन।
Fe का निकालना है, इसका Fe CN का आप यहां से देख लीजिए लिस्ट में माइनस वन मल्टीप्लाई सिक्स, इस पे चार्ज कितना है जीरो, कोई चार्ज नहीं है, इक्वल टू जीरो। Fe का सॉल्व करेंगे आ जाएगा प्लस थ्री, ठीक है। इसी तरह से मान लीजिए कोई एक नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, FeCO का होल फाइव, पूछा जाएगा इसमें Fe का ऑक्सीकरण संख्या क्या है, तो हमको पता है कि CO का ऑक्सीकरण संख्या जीरो होता है, तो Fe plus zero multiply five equal to कोई आवेश नहीं है तो जीरो, तो Fe का यहाँ पे क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। इस तरीके से क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ पे आपका इसका ऑक्सीकरण, ये कोबाल्ट नहीं है, यहाँ पे इसका जीरो आ जाता है, इस तरीके से क्या हो गया जीरो आ गया। और इसी टाइप से बहुत सारा क्वेश्चन इसमें बनता जाता है। आप एनसीईआरटी के बुक को देखें, वहां से क्वेश्चन लें, इसको सॉल्व करें। अगर कोई दिक्कत होता है तो हमसे पूछें। बस आपको कुछ ये आयन कंपाउंड के याद रखने हैं, देन उपसंयोजी यौगिक का बनाने का रूल सारा वही है, बस जो आवेश है उसको उसके बराबर करना और आगे बढ़ना है। तो इस तरीके से आज हमने ऑक्सीडेशन नंबर का एक फुल टॉपिक, फुल चैप्टर का एनालिसिस कर लिया है। एक कम से कम तो इतना हम लोग तैयार हो गए कि अब कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एग्जाम में आता है या सब्जेक्टिव भी अगर दो नंबर का पूछता है तो हम लोग उसको आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो आज रात भी बहुत हो गई है, सबको नींद भी आ रही है, और हम लोग सब कल मिलते हैं। जो बच्चे हैं ऑफलाइन में उनसे कल ऑफलाइन में मिलते हैं, बाकी ऑनलाइन क्लास के लिए हम लोग फिर से कल दस बजे रात में मिलेंगे। Thank you so much, good night, sweet dream. और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर देना, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नंबर वही nine four seven two eight four seven one seven nine, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं बच्चों फिर।